लाइव न्यूस खबर तो पक्की है उस समय देश में मजहभी कट्रता की आंधी आई थी धर्म को दर्शन विज्ञान और आत्मसोद का विशे मानने वाले हमारे हिंदुस्तान के सामने ऐसे लोग थे जिन्होंने धर्म के नाम पर हिंसा और अत्याचार की पराकाष्ठा कर दी थी उस समय भारत को अपनी पहचान बचाने के लिए एक बड़ी उमीद गुरुतेग बहदुर साब के रुप में दिखी थी अवरंग जेब की आतताई सोच के सामने उस समय गुरुतेग बहदुर जी हिंद दी चाधर मनकर एक चचान मनकर खड़े हो गए थे इत्याद गवा है के वर्तमान समय गवा है और ये लाल किला भी गवा है के अरंग जेब और उसके जैसे अत्याचारियों ने बले ही अनेकों सीरों को धड़ से अलग करा लेकिन हमारी आस्ता को वो हमें हमसे अलग नहीं कर सका गुरुतेग बहदुर जी के बड़िदान ने भारत की अनेकों पीडियों को अपनी संस्कृती की मर्यादा की रक्षा के लिए उसके मान सम्मान के लिए जीने और मर मिट जाने की प्रेरणा दिया